Hello students, welcome back to computer science exam crack channel. तो आज हम इस video में आउटपुट डिवाइसेस के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट video में हमने बेसिक fundamental ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया था, लेकिन बच्चों मैं जो सोच रही हूँ, क्योंकि मैंने आपके लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स की एनालिसिस की है, अभी जो gramsachiv का एग्जाम हुआ था उन पेपर्स की एनालिसिस की है, तो बच्चों क्वेश्चन जो है कोई भी बाहर से नहीं है, लेकिन थोड़ा सा डिटेल में है। तो इसलिए मैं यहाँ पर क्या करूँगी कि इनपुट डिवाइसेस के बारे में एक सेपरेट video बनेगा, आउटपुट डिवाइसेस के बारे में एक सेपरेट video बनेगा और मेमोरीज का मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। ठीक है, तो मैं सोचूं कि जो आपका कंप्यूटर का जो हार्डवेयर पार्ट है उसके बारे में हम थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ें ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन ना रहे। क्योंकि देखो मेरी इच्छा क्या है कि आपका कोई भी क्वेश्चन अगर आप मेहनत कर रहे हैं कंप्यूटर सेक्शन में तो आपका पाँच के पाँच क्वेश्चन जो है आपके क्लियर होने चाहिए। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक सेपरेट क्लास आप अटेंड कर रहे हैं, अलग से मेहनत कर रहे हैं। तो मेरी तो इच्छा यही है बच्चों, और आप अपनी मर्जी से तैयारी करना, अपनी पूरी मेहनत से तैयारी करना और होपफुली जो ये टारगेट मैं लेकर चली कि फाइव आउट ऑफ फाइव आप ये अचीव कर लोगे। ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं बच्चों आउटपुट डिवाइसेस। आउटपुट डिवाइसेस में मैं आपको एग्जांपल दे चुकी थी कि प्रिंटर जो है आपका आउटपुट डिवाइस है और मॉनिटर आपका आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, अब जो एक क्वेश्चन बनता है यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं थोड़ा सा। आउटपुट डिवाइसेस में मॉनिटर या वीडीयू, वीडीयू की बच्चों फुल फॉर्म पूछ ली जाती है एग्जाम में, तो ये होगा आपका विजुअल डिस्प्ले यूनिट। क्या होगा? विजुअल डिस्प्ले यूनिट। ठीक है, जिसको आप मॉनिटर कहते हैं, और ये सिर्फ आपका आउटपुट के लिए यूज होता है। ठीक है, जो अब इस लेक्चर में हम पहले करेंगे, पहले हम प्रिंटर के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम यहाँ मॉनिटर के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो प्रिंटर में बच्चों क्या होता है कि प्रिंटर क्या करता है, हार्ड कॉपी निकालता है। ठीक है, तो क्वेश्चन अगर बनता है कि कौन सा डिवाइस जो है हार्ड कॉपी जनरेट करता है, तो प्रिंटर जो है बच्चों हार्ड कॉपी जनरेट करता है, पहला क्वेश्चन। ठीक है, अब दूसरा क्या है कि प्रिंटर को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। किस किस कैटेगरी में? इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं। ठीक है, इम्पैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं बच्चों? जहां पर आप क्या करते हैं, जैसे टाइपराइटर की तरह काम करते हैं सारे के सारे इम्पैक्ट प्रिंटर। ठीक है, कि जैसे टाइपराइटर में आप की प्रेस करते थे, उससे रिलेटेड आपका जो कैरेक्टर था वो प्रिंट हो जाता था, और बैकग्राउंड में क्या होता था कि कोई इंक जो यूज कर रखी है या रिबन यूज कर रखे है या ड्रम यूज कर रखा है, वो वहां पर स्ट्राइक करता था आपका कीबोर्ड का की, और फिर वो जो है आपका डिस्प्ले होता था प्रिंटर के लिए। ठीक है, तो सेम चीज यहाँ पर है, आप इम्पैक्ट प्रिंटर को एक टाइपराइटर की तरह यूज कर सकते हैं। तो इम्पैक्ट प्रिंटर को बच्चों फर्दर जो है दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। किस किस कैटेगरी में? एक है लाइन प्रिंटर, दूसरा है कैरेक्टर प्रिंटर। तो क्वेश्चन में आपसे ऑप्शन पूछ ले जाएंगे इम्पैक्ट प्रिंटर के, तो लाइन प्रिंटर और कैरेक्टर प्रिंटर। ठीक है, अब लाइन प्रिंटर को बच्चों आप चेन प्रिंटर भी कहते हैं और ड्रम प्रिंटर भी कहते हैं। तो क्वेश्चन एक यहाँ से भी बन सकता है कि लाइन प्रिंटर, चेन प्रिंटर और ड्रम प्रिंटर सारे के सारे सेम ही होते हैं, ठीक है। अब जो चेन प्रिंटर होता है बच्चों, ये जैसे अपनी साइकिल की चेन होती है ना, उसमें हम ग्रीस डलवाते हैं, इसी तरीके से यहाँ पे चेन में इंक लगी हुई होती है और जहां जहां हम की प्रेस करते हैं वहां वहां वो प्रिंट होता जाता है। और ड्रम में क्या होता है, ये इंक का भरा हुआ ड्रम होता है और आपका जो आपके कैरेक्टर है उनको प्रिंट करने में काम करता है। और इसको लाइन प्रिंटर क्यों कहते हैं, क्योंकि ये एट ए टाइम एक कंप्लीट लाइन को प्रिंट कराता है, ठीक है, इसलिए इसको लाइन प्रिंटर भी कहते हैं, ठीक है। अब दूसरा बात करते हैं हम यहाँ पे कैरेक्टर प्रिंटर की। कैरेक्टर प्रिंटर देखो, ये तो पूरी कंप्लीट लाइन को एक ही बार में प्रिंट कराता है। ये क्या करेगा, एक बार में एक ही कैरेक्टर को प्रिंट कराएगा। कैरेक्टर प्रिंटर फर्दर दो कैटेगरीज के होते हैं, जिनको हम लेटर क्वालिटी प्रिंटर भी कहते हैं या फिर daisy wheel printer. Daisy wheel printer काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो डेजी व्हील प्रिंटर किस कैटेगरी में आता है, कैरेक्टर प्रिंटर की कैटेगरी में आता है, या फिर वो और भी ऊपर अगर आपसे पूछे तो डेजी व्हील किस कैटेगरी में आता है, इंपैक्ट प्रिंटर की, ठीक है। यहाँ से ड्रम प्रिंटर के बारे में पूछ लिया जाता है, ड्रम प्रिंटर कौन सा आपका इंपैक्ट प्रिंटर है। तो बच्चों इनको एक बार ऐसे रिवर्स करके भी याद करने की कोशिश करना। अब जो कैरेक्टर प्रिंटर है, एक तो आपका drum sorry daisy wheel printer है, दूसरा है आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। यहाँ से एक तो फुल फॉर्म पूछी जाएगी, डीएमपी बोलते हैं जनरली हम इसको, लेकिन फुल फॉर्म क्या है इसकी, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। ये जो कैरेक्टर को ना डॉट्स के फॉर्म में प्रिंट कराता है इस तरीके से, ठीक है। कोई भी कैरेक्टर होगा तो अगर आपको ई प्रिंट करना है तो ये आपका इस तरीके से ई प्रिंट कराएगा, यानी कि डॉट बना बनाकर ये कैरेक्टर को प्रिंट कराता है, इसलिए इसको डॉट मैट्रिक कहते हैं। डॉट मैट्रिक किसकी कैटेगरी में आता है, कैरेक्टर प्रिंटर की। और कैरेक्टर प्रिंटर किसकी कैटेगरी में आता है, इंपैक्ट प्रिंटर की। तो इस तरीके से बच्चों आप अपने आप से क्वेश्चंस करना और आप इनके आंसर्स बनाना, ठीक है। अब हम बात करते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की। जो बच्चों नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं ये तीन कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं। यहाँ पर इम्पैक्ट प्रिंटर में मैंने बताया था कि टाइपराइटर की तरह काम करते हैं। यहाँ जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है बच्चों, इसमें क्या है, डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म्स यूज होते हैं। तो ये है फर्स्ट है आपका inkjet printer. Inkjet printer किस प्रिंटर की कैटेगरी है, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की। और एप्सन स्टाइलस कलर 500 इसका एग्जाम्पल है, और भी बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। एचपी के इंकजेट प्रिंटर आते हैं, तो मैंने एक आपको एग्जाम्पल दिया है। इंकजेट प्रिंटर में इंक यूज होती है, जैसे कार्ट्रेज होता है ना बच्चों, इसमें कार्ट्रेज होता है और कार्ट्रेज को फुल कराया जाता है, ठीक है, उसको रिफिल कराया जाता है और उसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के आपके प्रिंट आप, आप निकाल सकते हो। एक ब्लैक एंड व्हाइट कार्ट्रेज होता है, एक आपका कलर कार्ट्रेज होता है, ठीक है। तो इसमें बच्चों कार्ट्रेज यूज होता है, अगर पूछ लिया जाए तो इसमें कार्ट्रेज यूज होता है। अगला है बच्चों लेजर प्रिंटर, ठीक है, लेजर प्रिंटर है और एग्जाम्पल है इसका एच पी वन थाउजेंड और एच पी सिक्स एल। और ये जो प्रिंटर होते हैं ये लेजर रेज की, की उसमें रिस्पॉन्स में ये काम करते हैं। यहाँ पे लेजर लाइट्स यूज होती हैं, लेजर लाइट्स की हेल्प से ये जो प्रिंटर प्रिंट कराता है। अगला है थर्मल। थर्मल का मतलब क्या होता है? पावर, यानी कि ये जो प्रिंटर है प्रिंट कैसे करता है, ये प्रिंटर हीट जनरेट करता है, ठीक है, ये हीट की हेल्प से प्रिंटर को प्रिंट कराता है। तो ये जो कैटेगरी है बच्चों ये प्रिंटर की है। प्रिंटर को आप हार्ड कॉपी बोलेंगे, दो कैटेगरीज में डिवाइड है, ठीक है, और इनके नाम याद कर लेना, इनको रिवर्स में अपने आप से क्वेरीज करना और अपने आप ही इनके आंसर बनाना, तब आपको अच्छे से क्लियर होगा। लेकिन जो आपका प्रॉपर पूरा प्रिंटर का है इससे बाहर कुछ नहीं आएगा बच्चों, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन आपका प्रिंटर का है। अब जो हम बात करेंगे आगे, हम करेंगे मॉनिटर के बारे में। मॉनिटर के बारे में बात करने से पहले मैं एक डिस्कस करना चाहूंगी। अभी मैं कल ही एग्जाम वो क्वेश्चन पेपर देख रही थी gramsachiv का, तो वहां पर एक ना क्वेश्चन पूछा गया था रिफ्रेश रेट, रिफ्रेश रेट से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, अभी मैं आपको बता दूंगी वो भी, ठीक है। तो मुझे लगा कि अगर इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो थोड़ा सा मैं डिटेल में इनको भी करा दूं, ठीक है। तो क्वेश्चन कोई भी बनेगा, ये fundamental से अलग पार्ट नहीं है बच्चों, लेकिन ये थोड़ा सा इनडेप्थ है, इसलिए इसको अवॉइड कर दिया जाता है जनरली जो पढ़ाया जाता है। लेकिन जब वही बात है, मैं बार बार वही रिपीट करूंगी, मेहनत कर रहे हो तो अच्छे से करो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो मॉनिटर है इसके टाइप्स बताऊंगी और किस तरीके से ये डिस्प्ले कराते हैं वो बताऊंगी, ठीक है, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जैसे कि आपने अभी gramsachiv का एग्जाम देखा था, उसमें मॉनिटर से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए थे। अब हम बात करते हैं डिस्प्ले डिवाइसेस की। डिस्प्ले डिवाइसेस को मॉनिटर भी कहते हैं। पहले तो यही जो आपका डाउट है ये भी क्लियर कर लो, मॉनिटर या डिस्प्ले डिवाइस सेम होता है, ठीक है। उसके बाद जो मॉनिटर की टाइप होती है, छह टाइप के मॉनिटर्स होते हैं बच्चों हमारे पास, CRT, LCD, LED, PDP, VFD और ELD, ठीक है। अब इनकी फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है। सीआरटी क्या होता है? कैथोड रे ट्यूब, काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम डिटेल में भी पढ़ेंगे। सीआरटी की फुल फॉर्म क्या है? कैथोड रे ट्यूब है। कैथोड रे ट्यूब क्या है? मॉनिटर है। मॉनिटर क्या होते हैं? डिस्प्ले डिवाइसेस होते हैं। इस तरीके से अपने आप से ही क्वेश्चन पूछते जाना आप लोगों को। LCD, LCD liquid crystal device, liquid crystal device. LED light emitted diode, PDP plasma display panel, plasma display panel, VFD vacuum fluorescent display और ELD इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंट डिस्प्ले। तो ये जो फुल फॉर्म है बच्चों बिल्कुल याद कर लेना इनकी एब्रीविएशन। एक तो एब्रीविएशन पूछी जा सकती है आपसे इनकी, एक आपको कोई भी एग्जांपल दे, कोई भी आपको ऑप्शन में दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा इनमें से कौन सा डिस्प्ले डिवाइस है, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये चीज़ आप अपने अच्छे से, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप अपने साथ के साथ नोट्स बना सकते हैं। तो बच्चों अब जो हम बात करेंगे ना, हम करेंगे कैथोड रे ट्यूब की। सबसे पॉपुलर जो आपका मॉनिटर के अंदर मैकेनिज्म यूज होता है, ये आपका सीआरटी यूज होता है। और सीआरटी से ही मैंने बताया था ना अभी रिफ्रेश रेट के बारे में, तो यहीं यहीं से क्वेश्चन बनता है, रिफ्रेश रेट का भी बनेगा और भी बहुत से क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगी जो यहाँ से बनने के चांसेस हैं। तो चलिए बच्चों अब हम स्टार्ट करते हैं कैथोड रे ट्यूब। यस स्टूडेंट, अब हम बात करेंगे सीआरटी की, जो कि आपका डिस्प्ले डिवाइस है, ठीक है। सीआरटी की फुल फॉर्म क्या होती है? कैथोड रे ट्यूब। अब कैथोड रे ट्यूब जो है थ्री कैटेगरीज में होती है, तीन टाइप की, raster scan display, vector display या रैंडम स्कैन। इन दोनों का सेम नेम है, या तो आप इसको रैंडम स्कैन बोल लो या इसको आप वेक्टर डिस्प्ले बोल लो। जो थर्ड है वो है आपकी DVST, इसकी फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है, डायरेक्ट व्यू स्टोरेज ट्यूब, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा ये। अब देखो बच्चों, रास्टर स्कैन डिस्प्ले क्या होता है, यहाँ पे एक बीम होती है, ठीक है, ये बीम क्या करती है, ये वाली मान लो ये बीम है और ये बीम क्या करेगी, जो आपकी मॉनिटर की स्क्रीन है आपकी, ये क्या करेगी, यहाँ से ट्रेवर्स करते हुए ऐसे हॉरिजॉन्टल एक कॉर्नर से यहाँ से स्टार्ट करेगी और इस तरीके से हॉरिजॉन्टल मूव करती रहेगी, ठीक है। तो ये बीम आपको कोई भी पिक्चर अगर डिस्प्ले करानी है तो ये टॉप टू बॉटम चलेगी बच्चों ऐसे, ठीक है, और जहां जहां पर आपकी पिक्चर होगी उसको ये डिस्प्ले करा देगा, ठीक है। रास्टर का मतलब कंप्लीटली ये स्कैन करती है आपके मॉनिटर को, इसलिए इसको स्कैन बोला जाता है, रास्टर स्कैन, ठीक है, कंप्लीटली, ठीक है। अब इसके अंदर क्या चीज होती है, रेजोल्यूशन होता है, जो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। रेजोल्यूशन है, रेजोल्यूशन क्या होता है बच्चों, अब रेजोल्यूशन आपकी पिक्चर की क्वालिटी पे डायरेक्ट डिपेंड करता है। मान लीजिए यहाँ पर रेजोल्यूशन क्या होता है, ये एक सेंटीमीटर का एरिया है, इस सेंटीमीटर के एरिया में जितने भी नंबर ऑफ पिक्सल्स होंगे ना, वो इसका रेजोल्यूशन होगा स्क्रीन का, ठीक है। Number of pixel in one centimetre is known as the resolution. जितने पिक्सल यहाँ होंगे एक सेंटीमीटर के एरिया में, उतनी ही क्वालिटी जो है आपकी पिक्चर की अच्छी रहेगी, ठीक है। जितने कम होंगे क्वालिटी आपकी डिग्रेड होती रहेगी, ठीक है। तो ये आपका रेजोल्यूशन है, इसकी डेफिनेशन याद कर लेना। एक सेंटीमीटर के एरिया में जितने नंबर ऑफ पिक्सल, पिक्सल बोल लो या इसको पॉइंट बोल दो, वैसे कंप्यूटर में इनको पिक्सल ही बोलते हैं, ठीक है। अगला है पिक्चर स्टोरेज। ये जो पिक्चर है, आप जो पिक्चर डिस्प्ले कराते हैं, ये किस फॉर्म में स्टोर होते हैं, ये स्टोर होते हैं बच्चों पिक्सल्स की फॉर्म में, ठीक है। पिक्सल क्या है, आपकी स्क्रीन पे एक छोटा सा डॉट जो है वो पिक्सल है, ठीक है। रिफ्रेश रेट, अभी मैंने बोला था कि gramsachiv में आया हुआ था रिफ्रेश रेट। रिफ्रेश रेट क्या होता है, जैसे ये बीम थी ना बच्चों, ये क्या हॉरिजॉन्टली टॉप टू बॉटम ऐसे रन करती रहती है। अब ये दोबारा, जैसे अब दोबारा यहाँ कंप्लीट हो गई आपकी, दोबारा से ये टॉप टू बॉटम चलेगी, फिर तीसरी बार चलेगी, फिर फोर्थ टाइम चलेगी, ठीक है। तो उसको हम रिफ्रेश रेट बोलते हैं कि नंबर ऑफ टाइम्स जब आपकी स्क्रीन जो है ट्रेवर्स करती है, रिट्रेस करती है स्क्रीन को, आपके मॉनिटर को, उसको हम रिफ्रेश रेट बोलते हैं। जितना फ्रीक्वेंटली ये रिट्रेस करेगी उतना ही आपके पिक्चर की जो क्वालिटी है वो अच्छी बनेगी, ठीक है। तो बार बार ये रिफ्रेश करती रहती है। और रिफ्रेश रेट को मेजर किस में किया जाता है? हर्ट्ज के अंदर। हर्ट्ज के अंदर रिफ्रेश रेट को मेजर किया जाता है। अगर यूनिट पूछी जाए रिफ्रेश रेट की तो हर्ट्ज होगा। रिफ्रेश रेट क्या होता है? Retracing the monitor from top to bottom, ठीक है, और इन हॉरिजॉन्टल वे। जितना फास्ट वो फ्रिक्वेंटली ऐसे करेगी ना, अभी मैंने बताया कि यहाँ स्टार्टिंग टॉप से स्टार्ट करेगी और इस तरीके से वो रीड करती जाएगी, स्कैन करती जाएगी आपके स्क्रीन को, फिर दोबारा करेगी, फिर तीसरी बार करेगी, वो रिफ्रेश रेट होगा। कितने टाइम बाद वो दोबारा करेगी, कितने टाइम बाद वो तीसरी बार करेगी, वो रिफ्रेश रेट होता है बच्चों। अगली बात करते हैं हम वेक्टर डिस्प्ले की और रैंडम स्कैन की। अब देखो एक ही मेजर डिफरेंस जो है रास्टर और रैंडम के अंदर, रास्टर तो क्या करता है, कंप्लीटली पूरी स्क्रीन को रीड करता है, स्कैन करता है। रैंडम क्या करेगा, जिस पोर्शन में आपकी पिक्चर है, मान लीजिए मॉनिटर तो बहुत बड़ा है, पिक्चर आपको सिर्फ इस एरिया में चाहिए, तो ये सिर्फ इसी एरिया को ही हाईलाइट करता है। ये जो बीम है आपकी इलेक्ट्रॉन बीम है जो इसी एरिया पे हाईलाइट करेगी, यहीं पे वो पिक्सल को जो ड्रॉ करेगी, पिक्चर एलिमेंट्स को ड्रॉ करेगी यहीं पे, ठीक है, ना कि कंप्लीटली। क्वालिटी इसकी भी अच्छी होती है, इसकी भी अच्छी होती है। रेजोल्यूशन बच्चों इसमें थोड़ा सा सी आर जो आपका रास्टर स्कैन डिस्प्ले होता है इसमें रेजोल्यूशन थोड़ा कम होता है as compare to raster scan. Random scan का जो रेजोल्यूशन होता है वो हाई क्वालिटी होता है, हाई क्वालिटी होता है, ठीक है। अब जो हम आजकल जो हम यूज करते हैं वो हम करते हैं D V S T, direct view storage tube. इसके अंदर क्या होता है बच्चों, कोई रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं, कोई रिफ्रेश बफर नहीं होता। बफर मतलब एक टेम्परेरी एरिया जहां पर वो पिक्चर को स्टोर कराते हैं, ठीक है। बट सबसे अच्छी बात क्या है कि हाई क्वालिटी रेजोल्यूशन होता है इसका, हाई क्वालिटी रेजोल्यूशन होता है। तो बच्चों आपको इतना ही याद करना है, बताने को तो बहुत बड़ी स्टोरीज हैं इसके पीछे, पूरे पूरे सब्जेक्ट्स बनते हैं बच्चों इनमें, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी, बट जितना आपके लिए इंपॉर्टेंट है उतना मेरा बताना मेरी ड्यूटी बनता है, तो इसलिए मैंने आपको ये कंप्लीट बता दिया है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसके आप नोट्स प्रिपेयर करो, जैसा आपको लगे आप ऐसा कर सकते हैं। तो आज जो बच्चों हमने इस लेक्चर में डिस्कस किया वो हमने आउटपुट डिवाइसेस किया। आउटपुट डिवाइसेस को हमने दो कैटेगरीज में रखा था, मॉनिटर की कैटेगरी में और प्रिंटर की। पहले हमने प्रिंटर पढ़ा, उसके बाद हमने मॉनिटर पढ़ा, फिर मॉनिटर की भी हमने फिक्स, अ, सिक्स टाइप्स पढ़ी, और सिक्स टाइप में से सी आर टी जो हमने मेन फोकस किया, जिसको हम कैथोड रे ट्यूब कहते हैं, उसकी भी हमने फर्दर टाइप्स पढ़ ली हैं। तो ये था बच्चों आपका आउटपुट डिवाइसेस से रिलेटेड टॉपिक। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो बच्चों इस video को आप लाइक शेयर कर सकते हैं, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।